हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं तड़के वाली दाल। जी हाँ, तड़का लगाते ही जो खुशबू आती है उससे दाल का टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ जाता है। ये हमने तीन दालें ली हुई हैं, मूंग, उड़द और चना। उसको हमने दो घंटे के लिए भिगो लिया था। एक कप चने की, एक कप दाल को हमने तीन घंटे के लिए भिगोया है। उसमें डालेंगे हम एक बड़ा प्याज कटा हुआ, एक टमाटर, चार हरी मिर्च। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप हरी मिर्च कम भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। लाल मिर्च पाउडर, ये स्पून हमारी छोटी है तो इसलिए हमने दो बार लिया है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, नमक टू टेस्ट। इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। मैं आप लोगों को बार बार बताती रहती हूँ क्योंकि मौसम में इस टाइम हल्दी आई हुई है तो अदरक लहसुन के साथ हम लोग हल्दी भी पीस लेते हैं। और इसी में मैंने हींग भी डाल दी है। जिस कटोरी से हमने दाल ली थी उसी कटोरी से हम पानी लेंगे, तो तीन कटोरी हम पानी डालेंगे। तीन घंटे आपने दाल भिगोनी है और तीन कटोरी पानी डालनी है। इसमें हम तीन का ट्रिक आप याद रखें। तीन कट, तीन घंटे आपने दाल भिगोनी है, तीन कटोरी पानी डालना है और तीन ही सीटी लगानी है। तीन सीटी लगने के बाद देखिए ये दाल कितनी बढ़िया आ रही है निकल के। इसको हम चमचे की सहायता से थोड़ा सा घोट देंगे ताकि इसका दाना दाना बिखरा बिखरा ना रहे। बहुत ही जल्दी बनने वाली recipe है और बहुत ही टेस्टी बनती है। और इन तीनों दालों का कॉम्बिनेशन भी इतना बढ़िया होता है कि आपके शरीर के लिए हेल्दी होता है। अब हम तड़का लगाएंगे। एक चम्मच जीरा, तेल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, अगर देसी घी यूज़ करेंगे तो बहुत ही बेटर होगा। आधा चम्मच कुटा हुआ धनिया। गैस को मंदा रखें, नहीं तो जीरा और धनिया जल जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक प्याज।
प्याज को आप जब भी भूनें हल्का हल्का उसको चलाते रहें, नहीं तो जो साइड की लेयर है वो तो जल जाएगी और बीच की लेयर कच्ची रह जाएगी। तो तड़का लगाते वक्त आप हमेशा चलाते रहें। जब लगभग प्याज पूरी तरह भुनने वाली होती है, तब उसमें डालें मिर्च। दो या तीन आपकी क्वांटिटी आपके ऊपर निर्भर करती है। और थोड़ा सा हमने फ्लेवर के लिए देगी मिर्च ली है। ये गैस बंद करने के बाद डालें और उसको तुरंत उठाकर आपने जिस भी बर्तन में तड़का लगाना है, उसमें तड़का लगा दें। ये देखिए कितनी बढ़िया खुशबू आ रही है और इसकी रंगत भी इतनी शानदार है। जब आप ये दाल खाएँगे, तभी आपको इसके टेस्ट का आइडिया लग पाएगा। तो इस वीडियो को देखने ख़त्म होने से पहले आप इसे SBSCRIBE ज़रूर करें चैनल को। और साथ ही में जो बेल आइकन का बटन दिया हुआ है, उसको भी दबा दें ताकि मेरी recipe अगली जो आएगी, उसकी भी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आती रहे। बिना धनिए के तो दाल पूरी ही नहीं हो सकती है। ये हमारी दाल तैयार हो चुकी है। अब जितनी ये आपको पसंद आई है, उतनी ही पसंद मुझे बताइए और लाइक का बटन दबाइए और अपने दोस्तों के साथ बनाकर भी शेयर कीजिए और वैसे भी शेयर कीजिए। Thank You for watching.